What's up guys, I am AP, I hope you are doing well. इसके पीछे के लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 4.3 को कंप्लीट कर लिया और यहाँ तक कि देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा है, equation को कैसे पहचानेंगे, इक्वेशंस को, simple equation को कैसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे equation को कैसे सॉल्व करेंगे और सॉल्यूशन से कैसे equation बनाएंगे, ये सब देखिए यहाँ पे हमने सीखा था। अब इस लेक्चर में जैसे कि हम लोग इसके पीछे के लेक्चर में और भी एक चीज़ सीखा था कि ट्रांसलेशन, मतलब ट्रांसलेशन तो यूज नहीं करेंगे वर्ड को। जैसे कि मान लीजिए कि ये ऐसा दिया हुआ था, if the number known is taken P D X, ये the sum of the three times of a number and eleven is thirty to find the number. मतलब कि ये क्या है, ये एक तरह का इंग्लिश वर्ड लिखा हुआ है, इसको हमें मैथ्स में चेंज करना है, ये भी हमने सीखा था। अब उसी चीज़ को यहाँ हम लोग यूज कर लेंगे, जो आपको जो डे टू डे लाइफ में जो यूज होता है चीज़ है, उस चीज़ को हम लोग जो एप्लीकेशंस हैं, अनुप्रयोग है, उसको हम लोग सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए लिखा है, we have already seen example in which we have taken statement in everyday language. मतलब दिन तो दिन, दिन तो दिन जो हम लैंग्वेज यूज करते हैं उसमें हम बहुत सारा एग्जाम्पल सीख चुके हैं। जैसे माइंड रीडर वाला जो आपका था, जैसे कि एक्सक्यूज मी, पहला जब आपने देखा था इंट्रोडक्शन चैप्टर में, इंट्रोडक्शन वाले चैप्टर में <coughs> mind reader, the mind reading game, ये सब देखे थे। It is a put turn now he asked Ballu to think of a number, multiply it by 10 and subtract 20 from the product, then he asked Ballu what is the result is. ये सब चीज़ हमने देखे थे। अब इसी चीज़ को यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, माइंड रीडर को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सीखेंगे यहाँ पे। तो ध्यान से सुनिएगा बात को। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, we also have learn how to solve simple equation भी हमने सीख गया। Thus we are ready to solve puzzles, problems and practical situation. अब हम लोग क्या सीखेंगे, जो प्रैक्टिकल सिचुएशंस है वो है उसको हम जानेंगे। The method is first to form equation. पहले क्या रहेगा, हमें देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इंग्लिश में, लेकिन इसे हमें equation चेंज करना पड़ेगा। मतलब equation में चेंज करेंगे तभी तो सोल्यूशन निकाल लेंगे, ऐसे डायरेक्ट सोल्यूशन थोड़ी निकाल सकते हैं। Situation and then to solve those equation to give the solution to the puzzle or problem. We begin with what we have already seen. Example 1 and 1 3. The sum of 3 times of a number and 11. The sum of 3 times of a number and 11 is 32. The sum of a 3 times of a number, मतलब 3 टाइम्स, मान लीजिए वो नंबर x, हमें x नंबर वो पता नहीं है, इसका 3 टाइम्स सम बोल रहा है वो 11 है, ये इज है, इज के बाद क्या आएगा, इज के इज के बदले में इक्वल का साइन होगा 32। ये आपका equation हो गया, हो गया। देखिए यहाँ लिखा है if the unknown number is taken to be x, अगर ये हमें नंबर पता नहीं है, the sum of three, three times of a number, three times of a number, मतलब वो नंबर हमें पता नहीं लेकिन उसका 3 गुना है, तो नंबर हम एक्स लिए हैं उसका 3 गुना किए हैं, और सम है किसका, उस 3 गुने नंबर का और प्लस 11 का, कितना आया है सम करके 32 आया है, आ गया, ऐसा हमने लिखा है। If the number unknown is taken to be x, then 3 times of the number is three x, three x है, And the sum of three x and eleven is thirty two, three x and eleven is thirty two, मतलब इन दोनों का जोड़ कितना थर्टी टू है। अब इस सोल्यूशन, इस प्रॉब्लम इक्वेशंस को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। अब देखिए ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, three x is equal to thirty two, ये क्या करेंगे, ट्रांसपोजिंग करेंगे, ये माइनस है तो प्लस है तो इधर माइनस हो जाएगा, three x is equal to twenty one, thirty two में से अलेवन गया तो अब x is equal to twenty one by three, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन पता तो इधर आएगा कांस्टेंट के पास, कांस्टेंट कांस्टेंट के पास जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये डिवाइड में हो जाएगा, twenty one by twenty one by three equal to seven three twenty one, x equal to seven. अब देखिए एक्स इक्वल टू जो सेवन आया है, इसका जो हमने इक्वेशन बनाया था three x plus one equal to thirty two. अब एक्स देखिए इसको बोलते हैं R L H S left hand side equal to के सामने लेफ्ट वाला, इसको बोलते हैं R H S equal to के राइट साइड वाला। अब देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आई थी, सेवन आई थी। अब एक्स की जगह पे सेवन रख के देखते हैं, एक्स की जगह पे हमने सेवन रखा तो देखिए थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन प्लस एलेवन कितना हुआ, twenty one eleven thirty two, thirty two ये देखिए इसके बराबर आ गया, L H S equal to R H S हो गया था, मतलब कि सेवन जो है इस इक्वेशंस का क्या है, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है, समझ गए। अब देखिए find number such that one fourth of the number is three more than seven. एक नंबर है, अब वो नंबर हम मान लेते हैं कि वाई है, one fourth of the number मतलब कि उस नंबर का one fourth. This number y by four is more than seven, more than seven मतलब सेवन से ज़्यादा है बाई थ्री, तो मोर देन सेवन मतलब सेवन से ज़्यादा है, तीन ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, तीन ज़्यादा है, तो इसमें से सेवन घटा देंगे तो तीन आएगा, सीधी सी बात है। अब इसको देखिए सॉल्व करेंगे, इसको हम सॉल्व करते हैं, y by four equal to three, ये माइनस में इधर आएगा प्लस हो जाएगा, हो जाएगा तो y by four equal to ten, यहाँ ये डिवीजन में है तो इधर जाएगा तो कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो y equal to ten into four equal to forty, y equal to forty हो गया, हो गया। यहाँ देखिए अभी मल्टीप्लाई बहुत सारे four, y equal to forty हो गया। अब देखिए हम चेक करते हैं कि आंसर जो वाई इक्वल टू फोर्टी आया सही नहीं है, है कि नहीं। यहाँ पे देखिए ये equation y minus four by seven, y by four minus seven equal to three, y कितना है फोर्टी आया, फोर्टी में से फोर गया by seven, forty by four equal to ten, forty by four ten four जा फोर्टी, टेन में से सेवन गया तो three, L H S equal to R H S हो गया, तो मतलब कि ये आंसर हमारा जो आया है वो सही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपका वो है डेली टू डेली जो यूज वाले जो क्वेश्चन हैं यहाँ पे है। देखिए Raju father age is five years more than three times Raju age, अब राजू का एज हमें पता नहीं, फाइंड राजू एज, राजू का एज हमें पता नहीं था। राजू के एक्स मान लेंगे कि let the age of Raju is X, ये राजू है, राजू का एज एक्स माना है। तो उसकी फादर की एज कितनी है, फादर की एज कितना है, if his father age is forty four years, father थोड़े बड़े होंगे, उनका एज है फोर्टी फोर ईयर्स। लेकिन एक चीज़ और स्टेटमेंट देखिए, राजू फादर एज इज यहाँ भी दिया है, is five years more than three times Raju age, five years more than three times Raju age. Raju की एज कितनी है, एज कितनी एक्स है, थ्री टाइम्स राजू एज है हमने माना है, और फाइव ईयर्स मोर प्लस उससे भी जब पाँच ज़्यादा है, लेकिन राजू पापा की एज कितनी बता रही है, फोर्टी फोर, ये भी उसके पापा की एज है, ये भी उसके पापा की एज है, तो इक्वल ही होगा। ये है एक्स जो है उसकी राजू की एज है, तो राजू की एज हमें निकालना है। Three x equal to forty four में से फाइव गया तो थर्टी नाइन, क्योंकि ये कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, यहाँ प्लस था तो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा फोर्टी फोर में। तो एक्स इक्वल टू यहाँ मल्टीप्लाई है तो इधर आएगा डिवीजन होगा thirty nine by three equal to thirty. Raju की एज जो है एक्स की वैल्यू हमारी निकल गई, मतलब कि राजू की एज निकल गई। हम लोग जब एक्सरसाइज करेंगे ना तो उसमें अच्छे से समझेंगे, ठीक है। अब देखिए, there are two types of box containing mangoes, दो प्रकार के बॉक्स हैं, दोनों में क्या है, मैंगो का content. Each box of the large type contain four mangoes, four more mangoes than the number of mangoes contain in eight box of the smaller type. Each larger box contains hundred mangoes, find the number of mangoes contain in the smaller box. जैसे आपने पीछे वाले देखे, जैसे कि जो मान लीजिए कि एक्स में छोटा वाला ये मैंगो बॉक्स है, ये बड़ा वाला मैंगो बॉक्स है। बोल रहा है छोटा वाले में हमें find the number of mangoes content in the smaller box. Smaller box में हम मानते हैं कि एक्स, एक्स आम इसमें आता है, लेकिन बड़े बॉक्स में कितने आता है, बड़े बॉक्स में छोटे वाले आठ स्मॉल बॉक्स आ जाते हैं, एट स्मॉल बॉक्स आ जाते हैं, ठीक है, और प्लस में चार मैंगो ज़्यादा आ जाते हैं, ठीक है, चार मैंगो ज़्यादा आते हैं। अगर एक बड़े वाले बॉक्स में सौ मैंगो आ रहे हैं, मतलब कि इसमें कितने सौ मैंगो आ रहे हैं, तो आठ छोटे वाले आए हैं, तो एक, एक बॉक्स में एक्स मैंगो छोटे वाले, इसमें आठ आए हैं तो एट एक्स मैंगो हो गया, प्लस फोर ज़्यादा मैंगो भी आए हैं तो plus four equal to total mango कितने थे, हंड्रेड थे, तो एट एक्स इक्वल टू ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, तो कितना हो गया ninety six, ninety six by eight, तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, बारह आठ छियानवे, मतलब छोटे वाले बॉक्स में बारह मैंगो थे, छोटे वाले बॉक्स में बारह, समझ गए आप। चलिए, नहीं समझ में आया तो कमेंट में पूछिएगा। अब देखिए एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर है, ये एक्सरसाइज लास्ट है, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा। Thank you, thank you so much, bye bye. जहाँ भी दिक्कत हो तो कमेंट में पूछिएगा जरूर। Thank you.